Welcome back. हमारे साथ हैं डॉक्टर के के खंडेलवाल, जिनसे आज बात हो रही है हरियाणा के प्रदर्शन के बारे में। सीडब्ल्यूजी की बात होगी, आज के समारोह की बात होगी। पिछले एशियन गेम्स में हरियाणा में के खिलाड़ियों का प्रदर्शन काफ़ी एवरेज था, तो इस बार आप क्या उम्मीद करते हैं, किस तरह का प्रदर्शन रहेगा?
देखिएगा कि पिछले एशियन गेम्स में हरियाणा के खिलाड़ियों का ही नहीं, देश का प्रदर्शन भी इतना अच्छा नहीं था। केवल तिरपन मेडल्स हम लोग जीत पाए थे। लेकिन कॉमनवेल्थ गेम्स में जिस प्रकार से खिलाड़ियों ने भाग लिया है, जिस प्रकार से अपनी क्षमता प्रदर्शित की है, जिस प्रकार से उन्होंने अपने खेल का उत्कृष्ट प्रदर्शन किया है, बड़ी आशा की जा सकती है कि इन एशियन गेम्स में हमारी पदक तालिका पहले से कहीं बेहतर होगी और हरियाणा के खिलाड़ियों का इस पदक तालिका में बड़ा अहम योगदान होगा।
सीडब्ल्यूजी में अच्छे प्रदर्शन का एक रीज़न ये बताया जा रहा था कि भाई हम मेज़बान थे तो एक तरह से बहुत अच्छा प्रदर्शन कर पाए। आपको लगता है चीन में तो हमारा मुकाबला कई मजबूत टीमों के साथ होना है, आपको लगता है कि खिलाड़ी उतना अच्छा प्रदर्शन कर पाएंगे जितना उन्होंने कॉमनवेल्थ गेम्स में किया?
देखो, हरियाणा के खिलाड़ियों की जहाँ तक मजबूती का सवाल है, इसमें वो बेमिसाल है।
जी।
मैंने जैसा कि आपको कहा था कि मुर्रा भैंस का दूध पी करके यहाँ का युवक एक नई ताकत और शक्ति के साथ अपना प्रदर्शन करता है।
किन खिलाड़ियों से आपको उम्मीदें हैं कि वो अच्छा प्रदर्शन कर सकेंगे?
मैं आपको खिलाड़ी की बात ना बता के एक बात जरूर बताना चाहूँगा कि ये अच्छे प्रदर्शन में एक चीज़ जिसका कि बड़ा भारी मेजर योगदान था, वो चीज़ थी कि पहले अच्छी नौकरी पाने के लिए आदमी ज़्यादा पढ़ता था, स्कॉलस्टिक जो उसके अचीवमेंट्स होते थे उन्हीं पर ही नौकरी मिलती थी, अच्छी नौकरी। लेकिन हरियाणा की खेल नीति के अंतर्गत ये फैसला किया गया कि तीन परसेंट जो Sports कोटे के अंदर पोस्टें निर्धारित की जाएँ पुलिस डिपार्टमेंट में, क्योंकि ये खिलाड़ी पुलिस और फौज इनकी ज़्यादा इनकी प्राथमिकता होती है।
जी।
हरियाणा में बारह डीएसपी अब तक लिए जा चुके हैं, हरियाणा में तीन इंस्पेक्टर लिए जा चुके हैं, हरियाणा में सत्ताईस सब इंस्पेक्टर लिए जा चुके हैं और कांस्टेबल्स में दो सौ चौंसठ मेल कांस्टेबल और चौवन फीमेल कांस्टेबल लिए जा चुके हैं। करीब तीन सौ साठ आदमियों को रोजगार मिला है। एक व्यक्ति इसको लगता है कि वो सीधा डीएसपी बन सकता है खेल के माध्यम से, तो ये एक बड़ा भारी उसके अंदर प्रोत्साहन का काम करता है।
हम्म हम्म।
और हम लोगों का ये देखा जाए ना कि जिस तरीके से हर खेल से लिए हैं, डीएसपी बनाए, जैसे क्रिकेट का है जोगिंदर शर्मा, ममता खरब हॉकी से डीएसपी बनी है, रेसलिंग से गीता जाखड़ बनी है, हॉकी से सरदार सिंह बनाए हैं, बॉक्सिंग से विजेंद्र बने हैं, अखिल कुमार बने हैं।
हम्म हम्म हम्म। इस बार एशियन एशियन मैं आपको इंटरप्ट कर रही हूँ, सॉरी, बट इस बार के एशियन गेम्स में आप किन खिलाड़ियों से उम्मीदें कर रहे हैं? आपको लगता है गगन नारंग, विजेंदर, कृष्णा पुनिया ये आ,
देखो, इन ट्रेडिशनल गेम्स में जो जिनमें बॉक्सिंग, देखो boxing, wrestling, shooting, athletics, swimming, इनमें तो प्रदर्शन अच्छा करेंगे ही।
ये वैसा ही प्रदर्शन कर पाएंगे जैसा उन्होंने सीडब्ल्यूजी में किया?
इनके सिवाय भी कई आपको और सरप्राइज मिलेंगे। हो सकता है साइकिलिंग बड़ा अच्छा प्रदर्शन हो हमारा, जिम्नास्टिक्स में अच्छा प्रदर्शन हुआ हमारा, क्योंकि साइकिलिंग की सुविधाएँ हमारे यहाँ, हमारे साइकिलिंग के भी कई खिलाड़ियों ने कॉमनवेल्थ में भाग लिया था।
कुछ ऐसी ऐसे जी।
तो नहीं, मेडल मैंने मैंने कहा ना कि हर बार है ना, ज़रूरी नहीं है कि आप पदक जीत ही पाएँ, लेकिन हमारे प्रयास जारी हैं।
पर मेडल नहीं हम ले पाए उसमें। हम्म हम्म।
हमारे खिलाड़ी कॉमनवेल्थ से भी बेहतर प्रदर्शन करेंगे एशियन गेम्स में, ऐसी सभी आशा करते हैं। सभी हरियाणा प्रदेशवासियों को उनकी शुभकामनाएँ हैं और मैं समझता हूँ सारे देशवासियों की उनके प्रति शुभकामनाएँ हैं कि वो अच्छा प्रदर्शन करें, एशियन गेम्स में हरियाणा का नाम भी रोशन करें, देश का नाम भी रोशन करें और ख़ुद भी एक रोल मॉडल बने ताकि और ज़्यादा खिलाड़ी उनसे प्रभावित होकर के और देश का नाम रोशन करने के लिए, प्रदेश का नाम रोशन करने के लिए आगे आ सकें।
सामने आ सके। चलिए, उम्मीदें हमें भी हैं, देश को उम्मीदें हैं, राज्य को उम्मीदें हैं और परिवार वालों को भी उम्मीदें हैं।
बेटे ने गोल्ड जीता मेरे बहुत खुशी गदगद हो रही है और देश का नाम रोशन कर दिया और मेरा पोता होगा जी दूध दही खिलाऊँगी और मेरे पोते की खुशी खूब मनाऊँगी।
मैं बड़ा खुश हूँ कि मेरे लड़के ने गोल्ड मेडल India की झोली में डाला और मैं मेरे बाबा धूनी वाले की दया से सभी देवी देवताओं को और इनके कोचेज को, इन सबका मैं धन्यवाद करना चाहता हूँ।
बहुत अच्छा महसूस हो रहा है कि मेरे कुरुक्षेत्र वासियों ने मेरे आने पर इतना ज़ोरदार स्वागत किया और मेरे इतना प्यार दिया मेरे को और बहुत अच्छा लग रहा है।
मेरी खुद की कमी से ही मैं गोल्ड न ले पाई, लेकिन सिल्वर लिया, ये भी देश के लिए, वो ये भी मेरे लिए बहुत मायने रखेगा। लेकिन इस हार से मुझे एक सबक मिली है कि आगे मैं और अच्छी मेहनत करूँगी, जो एशियाड होने वाले हैं अब नेक्स्ट में, तो उसमें मैं मेडल लेकर आऊँगी।
हाँ, मुझे मैंने गोल्ड जीता है कॉमनवेल्थ गेम्स में, मुझे बहुत खुशी है क्योंकि दो सालों से जो कैंप में प्रैक्टिस कर रहे थे वो मेहनत सफल हुई और जो मेरे पापा ने जो मेहनत करवाई है आठ सालों से जो लगे हुए हैं उनकी भी मेहनत को सफलता मिली है। लेकिन मैं ये कहना चाहूँगी कि यही मेरा सफ़र ख़त्म नहीं होता। मैं एशियन गेम्स में भी जो नेक्स्ट मंथ होने वाले हैं और ओलंपिक में भी मैं टारगेट मेरा ओलंपिक का मेडल लेने का है।
खंडेलवाल साहब, आपका बहुत बहुत स्टूडियो में आने के लिए धन्यवाद। तो ढेर सारी शुभकामनाओं और उम्मीदों के साथ कि हमारा राष्ट्रगान बार बार एशियन गेम्स में भी चले जैसा सीडब्ल्यूजे में चला। हम आज का एपिसोड यहीं ख़त्म करते हैं।